जी हाँ दोस्तों, दहेज एक अभिशाप। हमारे वर्तमान सामाजिक जीवन की सर्वाधिक व्याधि है दहेज प्रथा। दहेज मातृशक्ति की विराटता के समक्ष भयंकर प्रश्न चिन्ह है। सदियों से शोषित नारी आज तक वास्तविक मूल्यवत्ता से वंचित है। दहेज उसकी उदात्त अभिवृत्तियों का उपहासात्मक पुरस्कार है। आदि शक्ति दुर्गा, विद्यादात्र सरस्वती और दानदात्र लक्ष्मी को अनादृत करने वाली ये विषैली प्रथा बीसवीं शताब्दी की जागरूक मनीषा के सम्मुख बहुत बड़ी चुनौती है। दहेज प्रथा अत्यंत पुरानी है। ऋग्वेद में इस प्रथा के प्रारंभिक रूप दृष्टिगत होते हैं, किंतु तब ये प्रथा निकलुष थी। संभवतः नई नई गृहस्थी बसाने वाले जोड़े की सुविधा के लिए ही इस प्रथा की शुरुआत हुई। आरंभ में ये प्रथा कन्या पक्ष के प्रेम प्रदर्शन के रूप में प्रकट हुई। मध्यकाल में ये अपनी वास्तविक चेतना खो बैठी। इसने झूठी सामाजिक प्रतिष्ठा का रूप ले लिया। अधिकाधिक दहेज लेना शान की बात समझी जाने लगी। निसंदेह आज ये प्रथा घृणित, अमानवीय एवं अनुचित है और इसका रचनात्मक विरोध होना चाहिए। पर विरोध करे कौन? शिक्षित समाज अथवा प्रशासन? नहीं, वहां तो रग रग में इस कैंसर के जीवाणु कीटाणु प्रविष्ट कर गए हैं। कुल मिलाकर दहेज प्रथा का विरोध आज के संदर्भ में मात्र दिखावा ही है। जिस समाज में प्राध्यापक, डॉक्टर, इंजीनियर और आईएएस अफसर दहेज लेते लज्जित नहीं होते, वहाँ विरोध महज एक आकर्षण छलावा ही है। वस्तुतः दहेज प्रथा का विरोध वाणी से नहीं, कर्म में हो और वो भी सामूहिक स्तर पर हो तो सफलता मिलेगी। दहेज प्रथा के दुष्परिणाम अनगिनत हैं। अल्प वित्तीय परिवार की अतिशय रूपवती, शीलवती एवं गुणवती कन्याएं भी दहेज के अभाव में गधों के गले बांध दी जाती है। दहेज रोग वर कन्या के मिलन मार्ग की सबसे बड़ी बाधा है। कन्याओं का आत्मदाह, अनुचित असामाजिक वृत्तियों का अवलंबन दहेज प्रथा का घृणित एवं कुत्सित प्रतिफल है। मूलतः ये प्रथा नारी की अस्मिता के अवमूल्यन की ओर संकेत करती है, किंतु तत्वतः पुरुष वर्ग से अधिक दोषी नारी वर्ग ही है। यदि तमाम माताएं अपने पुत्रों की शादियां बिना दहेज लिए करने का संकल्प करेंगी तो अवश्य ही समाज को इस कुष्ठ से त्राण मिलेगा। सच्चाई तो ये है कि बहुओं की तिलक दहेज के लिए सास और ननद के ही विष बूझे ताने सहने पड़ते हैं। पति और ससुर की झिड़कियां कम सुननी पड़ती है। हमारे समाज की धमनियों में पूरी तरह दहेज का जहर फैल चुका है। तमाम नर नारी के दृढ़ संकल्प के मंत्र ही इस विष को उतार पाएंगे। कन्याओं को आर्थिक दृष्टि से आत्मनिर्भर एवं मानसिक दृष्टि से सशक्त बनाना होगा और दहेज मांगने वालों को निर्भीकतापूर्वक बहिष्कृत और तिरस्कृत करना पड़ेगा। निष्कर्षतः दहेज प्रथा भारतीय समाज के समुन्नत ललाट पर रीझता हुआ घाव है। घृणित एवं जुगुप्सा व्यंजक उत्तरदायी पुरुष वर्ग और नारी वर्ग दोनों ही हैं और समाधान सामूहिक संकल्प पर आधारित है। तो ये था दहेज एक अभिशाप पर निबंध। धन्यवाद।